कि नमस्क्राथ दर्शतौ स्वाकते आफ सबी का आज फिर से वीडियो में हमापके ले कर आए हम उद्धान विज्ञान सेकंड रहे हैं एक मॉडल पेपर हमने पिछली वीडियो में कराया था जिसकी लिंक डिस्कॉप्शन में दे दी जाएगी और यह जो मॉडल पेपर है वो किर्शी परवेशक 2021 के लिए सबसे महत पूर है तो चलिए इस्टार्ट करते हैं और वीडियो में जाने से पहले जो लोग चै सबस्क्राइब करते हैं और आगे चलते हैं सुरुवात करते हैं धन्विज्ञान मॉडल पेपर की तो देखिए अपना पहला प्रश्न राजस्थान में कितने प्रतीसत भूमी पर बागवानी की जाती है आप्सन ए तीन प्रतीसत आप्सन बी साथ प्रतीसत आप्सन सी बारा प्रतीसत आप्सन डी उन्नीस प्रतीसत राजस्तान में कितने प्रतीसत भूमी पर वागवानी की जाती है तो यहां जो अपना सही उत्तर है दोस्तों वो है आप्सन ए तीन प्रतीसत राजस्तान में के गाजर में लाल रंग का कारण है, option A केरोटीन, option B जन्तुफिल, option C एन्तुसाइन, option D सोलेनिन, तो यहाँ जो दोस्तों अपना राइट आंसर है, वो है option C एन्तुसाइनिन, गाजर में लाल रंग एन्तुसाइनिन के कारण होता है, तथा पीला रंग केरोटीन के कारण होता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्ण की तो अपना अगला प्रश्ण है आम में आंतरिक फल गलन रूग का कारण है ओप्शन A बुरोन ओप्शन B सल्फर डायोकसाइड ओप्शन C कारवन डायोकसाइड ओप्शन D उपयोक्त सभी आम में आंतरिक फल गलन रूग का कारण है तो यहां जो अपना option है option A सही है, आम में आंत्रिक फलगलन रोग बोरोन की कमी के काराण होता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्ण की, तो अपना अगला प्रश्ण है KMS की कितनी मात्रा परियरच्छन का कारे करती है KMS की कितनी मात्रा पर रच्छन का कार्य करती है Option A 1% Option B 0.5% Option C 0.05% Option D 5% तो यहां जो अपना सही उत्तर है वो है Option C 0.05% KMS कार्त होता है Potassium Meta-Y-Sulfide और Potassium Meta-Y-Sulfide की 0.3% से 0.5% पर रच्छन का कार्य करती है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है फल पर रच्छन में किस विटामिन का उपयोग होता है फल पर रच्छन में किस विटामिन का उपयोग होता है Option A, Vitamin A, Option B, Vitamin B, Option C, Vitamin C, Option D, Vitamin K तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वह Option C, Vitamin C फल पर रच्छन में विटामिन C का उपयोग किया जाता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है केचप में कुल गुलन सील ठोस पदार्थ की मात्रा होती है केचप में कुल गुलन सील ठोस पदार्थ की मात्रा होती है Option A, 60% Option B, 65% Option C, 44% Option D, 30% तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वो है Option D, 30% केचप में 28-30% TSS या कुल गुलन सील ठोस पदार्थ पाया जाता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न की अगला प्रश्न हैं पर्ण पाती पोदों में प्रूनिंग की किरिया की जाती है Option A, मार्च अप्रेल Option B, जुलाई अगस Option C, दिसंबर जनवरी Option D, सितंबर अक्टूवर तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वो है Option C, दिसंबर जनवरी दिसंबर और जनवरी के माँ हमें पन्ड पाती पातपों में क्रूनिंग या कटाई छटाई की किरिया करते हैं आगे अगला प्रस्छल हैं निम्न में से उदधान लगाने की सर्बुत्तम बिदी है आप्शन A वर्गाकार, आप्शन B आयताकार, आप्शन C कंटूर, आप्शन D तर्बुजाकार तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वो है आप्शन A वर्गाकारविदी उद्धान लगाने की सबसे सरवुत्तम विदी वर्गाकारविदी है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्न की तो अगला प्रश्न है नोचिंग की किरिया किस वसल में की जाती है नोचिंग की किरिया किस वसल में की जाती है उप्सन ए बेर उप्सन बी आवला उप्सन सी खजूर उप्सन डी अंजीर तो यहां जो अपना सही उत्तर है वो है देखिए अपने यहां फाउंडेशन चल रहा है जिसमें जो विद्यारती 12th और 11th में पढ़ रहे हैं वो मात्र 12,000 रुपए में स्कूल फीस प्लस कोचिंग प्लस ZICR की त्यारी कर सकते हैं विद्यारती मात्र 12,000 रुपए में 11th 12th के साथ ZICR का फाउंडेशन ले सकते हैं और जिसके एडविशन अभी चालू है यादि आपके परिवार में या आप सम्मंदित कोई व्यक्ति है तो उसे एडविशन के लिए जरूर विजिए अपना कॉंटेक्ट नमर है यहां कॉल करके आप और भी जानकारी ले सकते हैं तो चलिए हम बात करें अगले प्रस्ण क पेड़ पौदों को आधुनिक आखतियां देना कहलाता है और बोंस आई ऑप्सन बी टौपी अरी ऑप्सन सी संदाई ऑप्सन डी निफिन तो यहां जो अपना राइट आंसर है वह है टौपी अरी जब पेड़ पौदों को कृतिम आखतियों जैसे गोड़ा हाती बंदर क आखितियों बनाए जाता है तो इसको क्या कहते हैं तो पियरी कहते हैं आगे हम बात करें अगली प्रस्ट की तो अगला प्रस्ट है आम में पुस्पन की किरिया कि सुमाह में होती है आम में पुस्पन की किरिया कि सुमाह में होती है ओप्सन ए अप्रेल ओप्सन बी दिसंबर ओप्षन सी जुलाई ओप्षन डी अक्टूवर आम में पुष्पन की किरिया कि सुमा में होती है ओप्षन ए अप्रेल ओप्षन बी दिसंबर ओप्षन सी जुलाई ओप्षन डी अक्टूवर तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है वो है option B, दिसंबर आम में, दिसंबर माहा में पुस्पन की किरिया होती है आगे हम बात करें अगले प्रश्ण की, तो अगला प्रश्ण है निम्न में से क्लाइमेट्रिक फल नहीं है option A, पपीता, option B, अंगूर, option C, सेव, option D, बेर तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है, वो है option D, बेर, बेर क्लाइमेट्रिक फल नहीं है, बेर नोन क्लाइमेट्रिक फल है आगे हम बात करें अगले प्रश्ण की, तो अगला प्रश्ण है निम्न में से क्लाइमेट्रिक, यही कुशन आगे द्वारा से, एक मिनट अगले प्रश्ण की बात करते हैं, तो अगला प्रश्ण है, ऊशन जलवाईउ का सेव किसे कहा जाता है, option A, बेर, option B, अमरूद, option C, पपीता, option D, तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है, वो है बे, अमरूद, अमरूद को एपल आप्ट्रिक्स या ऊशन जलवाईउ का सेव क पहते हैं, आगे हम बात करें, अगले प्रश्ण की ओर, तो अगला प्रश्ण है, बील किस कुल का पादप है, option A, बोरेंगने सी, option B, रहमने सी, option C, रूटे सी, option D, पामे सी, तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है, वो है option C, रूटे सी, बील, रूटे सी कुल का पादप होता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रस्त की तो अगला प्रस्त है आम की किस किसम के फल बेर जैसे होते हैं बेर और सेवे की बात है आप्शन A, चोंसा, आप्शन B, नेलम, आप्शन C, रूमाली, आप्शन D, लंगडा आम की किस किस्म के फल बेर जैसे होते हैं तो यहाँ जो अपना राइट आंसर है वो है option C, रूमाली आम के रूमाली किस्म के जो फल है वो बेर या सीव जैसे आकार के होते हैं आगे हम बात करें अगले प्रश्चन की ओर तो अगला प्रश्चन है निम्न में से किस पादप के फलों को दूप में सुखाया जाता है option B या खजूर बेर दूप में सुखाना अर्था सन क्यूरिंग और सन क्यूरिंग की जो क्रिया की जाती है वो खजूर में की जाती है आगे हम बात करते हैं अगले प्रश्चन की ओर तो अगला प्रश्चन है अनार की आई आई एचार द्वारा विक्सित किस्म है अनार की आई आई एचार द्वारा विक्सित किस्म है उप्सन ए अरक्ता उप्सन बी मरदला उप्सन सी रूबी उप्सन डी भगवा संदूरी अनार की आई आई एचार द्वारा विक्सित किस्म है तो यहां जो अपना सही उत्तर है वो है उप्सन सी रूबी रूबी किस् है अगले प्रश्ण की ओर तो अगला प्रश्ण है गेदा की बीज दर होती है गेदा की बीज दर होती है ओप्शन ए 5 किलोग्राम प्रती हेक्टियर ओप्शन दी 3 किलोग्राम प्रती हेक्टियर ओप्शन आयोडीन का अच्छा सुरूत माना जाता है, किस सब्जी को आयोडीन का अच्छा सुरूत माना जाता है, option A, बेंगन, option B, अरवी, option C, बिंडी, option D, टमाटर, किस सब्जी को आयोडीन का अच्छा सुरूत माना जाता है, तो यहाँ जो अपना right answer है वो है option C, भिंडी भिंडी को iodine का अच्छा शरूत माना जाता है आगे हम बात करते हैं अगले प्रशन की, तो अगला प्रशन है लेहसुन की प्रति हेक्टियर बीजदर होती है option A, 50 kg, option B, 280 kg, option C, 500 kg, option D, 750 kg लेहसुन की प्रति हेक्टियर बीजदर होती है, तो यहाँ जो अपना सही उत्तर है, वो है option C, 500 kg, लेहसुन की प्रति हेक्टियर बीजदर 500 kg होती है तो यह थी अपनी 20 प्रशनों की टेस सीरीज, अगर टेस सीरीज आपको पसंद आई हूँ, तो हमें कमेंट करके जरूर पताना, और अगर आपको पीडियर चाहिए, तो कमेंट पो अपना नमबर जरूर टाइप करना, जहिन